हेलो दोस्तो राही व्लोग में आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत है पिछले वीडियो में हमने लांगजा गाउं में बुदा स्टेचु देखा था और अब हम कौमी गाउं जा रहे हैं जो की बहुती हाइट पर है उसे देखने जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे हैं रास्ते और भी सुन्दर और एडविंजर फुल होते जा रहे हैं काजा से कौमी काउं की जो डिस्टेंस है 19 किलोमेटर है जहां पहुंचने में हमें 40 मिनट से ज्यादा समय लगेगा और वहां से हम इकिम जाएंगे जहां पर हमें वा जो सफर है एडवेंचर से भरपूर है और यहां पर जो आप स्नो देख रहे हैं यह बिल्कुल फ्रेश श्नो है और यह बिल्कुल शीशे की तरह चमकती है जब इस पर सन की लाइट पड़ती है तो और यहां की जो रोड है वहां पर बियारो बहुत अच्छे से अपना काम कर रही है लेकिन जब ज़्यादा हैवी सनोफोल हो जाती है तो बियारो को थोड़ा टाइम लगता है यहां पर आने में क्योंकि काफी ज़्यादा हाइट पर है तो वहां थोड़ा दिक्कत होती है लोगों को लेकिन आप जब भी यहां पर आएं तो हैवी सनोफोल में बिल दोस्तों हम कॉमिक गाउं पहुंच चुके हैं और कॉमिक गाउं का एक बार मैं आपको नजारा दिखाता हूँ। भौत ब्यूटीफुल गाउं हैं लेकिन मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, ये वर्ल्ड का सबसे हाईस्ट विलेज है, वर्ल्ड का ये आपको ध्यान र और एक चीज़ मैं बताता हूं इस गाउं में केवल 114 लोग रहते हैं और इनका यहां का अल्टीट है वो है 4587 मीटर का और यहां पर जो उचाई है इसकी वह उचाई भी एक बर मैं आपको बता देता हूं यहां की जो उचाई है वो आपकी उचाई है 15,050 फिट इसकी उचाई है यह आप देख सकते हैं और यह साइड में मोनेस्ट्री है अब हम हिक्किम जा रहे हैं वर्ल्ड का हाइएस पोस्ट ओफिस देखने और वहां से हम कुछ पोस्ट भी करेंगे तो चलते हैं हिक्किम जाने के लिए दोस्तों हो सकता है कि आप अपना रास्ता ना पहचान पाओ लेकिन यहां पर एक छोटा सा कच्चा रास्ता आएगा उससे ही आपको नीचे उतरना है और वही रास्ता आपका हिक्किम जाएगा तो इस चीज का आप जरूर ध्यान रखें क्योंकि हम भी थोड़ा गलत रास्ते चले गए थे तो हमें काफी पीछे आके वापस सही रास्ते आना पड़ा तो आप जब भी ऐसा यहां पर आए तो इस रास्ते का जरूर ध्यान रखें बिल्कुल छोटा सा बोड लगा हुआ होगा यहां पर तो देखिए आप रास्ता यहां का हम पहुँच चुके हैं विश्व के सबसे उचे डाग घर पर यानि हाई यस पोस्ट ऑफिस पर और दोस्तों देख सकते हैं कि यह जो लोग हैं यहां पर यह पोस्ट कार्ड को अपने घर पर पोस्ट करेंगे यह जैसा कह रहे हैं कि 14 से 15 दिन पर यह पोस्ट कारड यह आपके पते पर पहुंच जाएगा जहां भी आप भेजना चाते हैं तो हम भी देखते हैं भेजके, इतनी दूरा हैं तो एक पोस्ट बनता है ये भेजने के लिए, तो चलते हैं अंदर और देखते हैं क्या-क्या प्रोसेजर है हमारे भाई भी पोस्ट करेंगे, मैं तीन पोस्ट करूँगा, ये तीन पोस्ट करेंगे इंदो विए पे पूस्टकर खरीदा है और मैं ये पोस्टकर अपने पते बेपे भेज रहा हूँ मैं पता तो आपको नहीं दिखा देता हूं मैं इसके लिखा है और मैं इसको अब पॉस्ट करके आँगा तो दिखाते हैं उसकाड हमने ले लिया है और नीचे पॉस्ट ओफिस है 100 मेटर की डिस्टेंस पे तो हम नीचे की तरफ जा रहे हैं अपने पॉस्ट काड को पॉस्ट करने के लिए तो दोस्तों चलते हैं नीचे देख सकते हैं आप सामने लेकिन हमें पोस्ट ओफिस जाने के लिए राइट जाना पड़ेगा क्योंकि राइट में ही उसका ओफिस है सामने जो है यह ओफिस नहीं था और हम इस पोस्ट काड को देंगे और हम आपको बता देता हूं कि यहां पर 10 रुपए यह एक्स्टा ले अपने होम स्टे में पहुंच जाएं क्योंकि जितना जल्दी होगा हम यहां से निकलेंगे हमारे लिए बैनिफीट होगा क्योंकि जैसे जैसे यहां पर रात होती जाएगी वैसे यहां पर ठंड बढ़ती जाएगी और ठंड आपको पता है कि यहां पर जो ठंड बहुत ज रहे पास चाव लोड दाल और ऑचाल है हमारे पास जो की बहुत ही बैस टेस्ट के साथ है हमने खाया यहां यहां पर मंने कल भी ख台 है जबकि इतना अच्छा टेस्ट नहीं मिला मैं आपको पता होगा लेकिन आज जब हमने कहा ए तो हमें बहुत अच oppression मिला और अप नेक्स्ट डे स्टार्ट हो चुका है। और अज हम जा रहे हैं। सभिर रामपुर बुशयर के Richt тех वहां का मार्केट काफी अच्छा मार्केट बताया है। देखते हैं आज वहाँ के मार्केट में क्या है और यहां का टेंप्रेचर आज माइनस 15 डिग्री है और एक दोस्ते चीज में आपको दिखाता हूँ यहाँ पर शायद कोई मैदान है जहाँ पर शायद स्केटिंग कर रहे हैं कुछ लोग मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ जो ग्रीन रंक है वहाँ आप एक पर देखने ही कोशिश करें वहाँ पर स्केटिंग करते हैं मतलो इसकेटिंग के लिए ही बनाए गया है और देख सकते ब्रफ की चादर चारो तरफ और यह हैं यहां के महाश्य जो देखो बालों से डखे वे किसी बालों से कम नहीं है और यहाँ पर जाद तर जो एनरजी का जो सोर्स है वो सोलर पैनल से ही लाइट का जा सोर्स रहता है रात को मैं आपको होमिस्टे नहीं दिखा पाया था तो अभी मैं आपको एक बार अंदर से होमिस्टे दिखा देता हूं यह होमिस्टे यह थोड़ा हमारा अस्त व्यस्त हो रखा है बहुत अच्छा था पीशे मैं आपको दिखा देता हूं और मैं थोड़ा आगे और द तरफ से खतम हो चुका है और अब हम कुलो डिस्टिक में एक गाउं में निर्मन वहां जा रहे हैं और देखते हैं कि वहां पर क्या चीजा देखने लाइक तो आपको दिखाएंगे तो चलते हैं दोस्तों